तो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को हिंदी लैंग्वेज यानी जनरल हिंदी के सेकंड पार्ट से एग्ज़ाम में आने वाले मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ। मैं आप लोगों को बता दूँ, आपके एग्ज़ाम में लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे, शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे और मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चन आएंगे। तो आप लोगों को इस वीडियो में long question, short question, very short question और एमसीक्यू सारे आंसर सहित मिलेंगे। तो इस एक वीडियो से आपके पूरे पेपर की तैयारी हो जाएगी। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप सभी छात्र इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, आपका पेपर पचास नंबरों का होगा। पेपर में आपसे छः छः नंबर के तीन लॉन्ग क्वेश्चन पूछे जाएंगे और दो दो नंबर के छः शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे और दो दो नंबर के पाँच वेरी शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे और दस नंबर के आपसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन से। तो यहाँ पर हमने पहला क्वेश्चन यहाँ पर सिलेक्ट किया है, संस्मरण और रेखा चित्र में अंतर बताइए, या फिर इस नाम से आ सकता है संस्मरण और रेखा चित्र में क्या अंतर है स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन का आंसर आपके सामने है, आप आंसर देख सकते हैं, भाव, देश काल, स्वरूप। अब बात करते हैं अगले शॉर्ट क्वेश्चन की। अगला शॉर्ट क्वेश्चन है, हिंदी के यात्रावृत्त पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, या फिर किसी नाम से पूछा सकता है यात्रावृत्त किसे कहा जाता है, कुछ यात्रावृत्त लेखकों का नामोल्लेख कीजिए। तो क्वेश्चन का पूरा आंसर आपके सामने है, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। राहुल सांकृत्यायन, अज्ञेय, डॉक्टर नगेंद्र और यहाँ पर कई सारे आपको दिए गए हैं। अब बात करते हैं अगले शॉर्ट क्वेश्चन की। अगला शॉर्ट क्वेश्चन है, आत्मकथा और जीवनी में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपके सामने है, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगला शॉर्ट क्वेश्चन है, गिल्लू के स्वभाव की विशेषताएं बताइए, या फिर गिल्लू रेखा चित्र के आधार पर गिल्लू के स्वभाव का चित्रण कीजिए। किसी भी नाम से एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन का आंसर आपके सामने है, सभी लोग स्क्रीन पर इसका आंसर देख सकते हैं। अगला शॉर्ट क्वेश्चन आपके सामने है, बड़े भाई साहब कहानी के आधार पर बड़े भाई के चरित्र पर प्रकाश डालिए। इस नाम से आ सकता है, बड़े भाई साहब के स्वभाव का वर्णन कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी छात्र इस क्वेश्चन को याद जरूर कर लेना। इस क्वेश्चन का आंसर आपके सामने है, स्क्रीन पर आप सभी छात्र देख सकते हैं। और एक और क्वेश्चन यहाँ पर बड़े भाई साहब चैप्टर से है, बड़े भाई साहब कहानी का सारांश संक्षेप में लिखिए, या बड़े भाई साहब कहानी कथानक का संक्षेप में वर्णन कीजिए। क्वेश्चन का आंसर भी आपके सामने है, स्क्रीन पर है। आपको सभी क्वेश्चनों के आंसर भी साथ साथ हम दिखाते चलेंगे। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, दिल्ली मेरा प्रदेश डायरी का संक्षिप्त विवरण प्रस्तुत कीजिए। दिल्ली मेरा प्रदेश में रघुवीर सहाय ने किसका वर्णन किया है, संक्षेप में प्रकाश डालिए। किसी भी नाम से एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। आंसर की बात करें तो आंसर आपके सामने है और सभी छात्र इस आंसर क्वेश्चन आंसर की pdf को टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। अगला शॉर्ट क्वेश्चन आपके सामने है, संस्मरण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। संस्मरण से आप क्या समझते हैं स्पष्ट कीजिए। किसी भी नाम से एग्जाम में पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन का आंसर आपके सामने है।
अगला मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने है, घर का जोगी जोगड़ा नामक संस्मरण का संक्षिप्त परिचय दीजिए अथवा घर का जोगी जोगड़ा संस्मरण में काशीनाथ सिंह ने किस शिखर पुरुष के व्यक्तिगत व्यक्तित्व का अंकन किया है, संक्षेप में लिखिए। किसी भी नाम से आपसे एग्जाम पूछा जा सकता है और इसका आंसर आपके सामने है, स्क्रीन पर है। अब बात करते हैं most important very short answer type question की। तो यहाँ पर आपको पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा, स्वर्ग में विचार सभा का अधिवेशन व्यंग किसके द्वारा लिखा गया है? इसका आंसर है आपका स्वर्ग में विचार सभा का अधिवेशन व्यंग भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा लिखा गया है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने है, स्वर्ग में विचार सभा का अधिवेशन व्यंग में लेखक ने स्वर्ग में कितने दल माने हैं? तो यहाँ पर दो दल माने गए हैं, कंजर्वेटिव दल और लिबरल दल। और यहाँ पर मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, भारतेंदु हरिश्चंद्र की किन्हीं दो रचनाओं के नाम लिखिए। तो यहाँ पर दो रचनाएं आपको दी गई हैं, एक यहाँ पर थोड़ा मिसिंग है और दूसरा है भारत दुर्दशा। अगला क्वेश्चन है, किन्हीं चार व्यंग लेखकों के नाम लिखिए। तो यहाँ पर चार लेखक आपको दिए गए हैं, हरिशंकर परसाई, शरद जोशी, श्रीलाल शुक्ल और रविंद्रनाथ त्यागी। और अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बड़े भाई साहब कहानी के लेखक का नाम बताइए। तो इसलिए इनके लेखक का नाम है मुंशी प्रेमचंद। और एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किन्हीं दो महिला कहानीकारों के नाम लिखिए, मन्नू भंडारी और मृदुला गर्ग। और यहाँ पर अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पथ के साथी रेखाचित्र किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया है महादेव वर्मा के द्वारा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, महादेव वर्मा ने किस मासिक पत्रिका का संपादन किया था? तो महादेव वर्मा ने चांद नामक मासिक पत्रिका का संपादन किया था। और एक क्वेश्चन और यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, माटी की मूर्त रेखा चित्र के लेखक का नाम बताइए। तो इनका नाम है रामवृक्ष बेनीपुरी बेनीपुरी। अगला क्वेश्चन है, घर का जोगी जोगड़ा के लेखक का नाम बताइए। तो इनका नाम है लेखक काशीनाथ सिंह। और यहाँ पर एक और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, किन्हीं दो संस्मरण लेखकों के नाम लिखिए। तो यहाँ पर दो संस्मरण लेखक के नाम हैं महादेव वर्मा तथा पदम सिंह शर्मा। और एक और यहाँ पर मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, संस्मरण की किन कोई दो विशेषताएं लिखिए। तो दो विशेषताएं आपके सामने यहाँ पर हैं, आप लोग देख सकते हो। और अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, रणजल धनजल के लेखक का नाम बताइए। तो रणजल धनजल के लेखक का नाम है फणीश्वर नाथ रेणु। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। और एक और यहाँ पर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, रणजल धनजल शीर्षक का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो रणजल का अर्थ है जल की कमी अर्थात सूखा, और धनजल का तात्पर्य है जल की अधिकता अर्थात बाढ़। क्वेश्चन है, फणीश्वर नाथ रेणु के दो आंचलिक उपन्यासों के नाम लिखिए। तो इनके उपन्यासों के नाम है मैला आंचल और परती परिकथा। और यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, किन्हीं दो रिपोर्ताज एवं उनके लेखकों के लेखक के नाम लिखिए। तो यहाँ पर हैं युद्ध यात्रा धर्मवीर भारती, प्लाट का मोर्चा शमशेर बहादुर सिंह।
और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अज्ञेय का पूरा नाम लिखिए। तो इनका पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। और यहाँ पर अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, राहुल सांकृत्यायन के दो यात्रा वृत्तांतों के नाम लिखिए। तो इनके नाम है मेरी लद्दाख यात्रा और घुमक्कड़ शास्त्र। और यहाँ पर अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दिल्ली मेरा प्रदेश के लेखक का नाम बताइए। तो इनके लेखक का नाम है रघुवीर सहाय। चलिए आप बात करते हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चंस की। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन आपके सामने है, रणजल धनजल पंछी गिलास फ्रेशनाथ रेणु चैप्टर से ये क्वेश्चन लिया गया है। क्वेश्चन है, रिपोर्ताज से आप क्या समझते हैं? हिंदी के रिपोर्ताज रिपोर्ताज साहित्य पर एक सारगर्भित निबंध लिखिए। आपसे ये क्वेश्चन इस नाम से पूछा जा सकता है कि रणजल धनजल पाठ का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। तो आप लोगों को इस पाठ का सारांश पढ़ लेना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। क्वेश्चन का आंसर आपके सामने है, आप लोग इसका आंसर स्क्रीन पर देख सकते हो। रिपोर्ताज के तत्व, पूरा आंसर मैं आपको दिखा दूंगा। बात करते हैं अगले मोस्ट इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन की। तो अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन आपके सामने है, मुंशी प्रेमचंद्र द्वारा लिखित बड़े भाई साहब कहानी का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मुंशी प्रेमचंद्र द्वारा लिखित जो कहानी है बड़े भाई साहब, इसका आप लोग सारांश पढ़ लें और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसका आंसर आपके सामने है, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो। आप इस कहानी को एक बार ज़रूर पढ़ लेना, ये आपके एग्जाम में आने के इसके चांस काफ़ी ज़्यादा हैं। इसका पूरा आंसर आपको pdf में मिल जाएगा, आप लोग pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। अब अगला मोस्ट इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन आपके सामने है, महादेवी जी ने गिल्लू के व्यक्तित्व का संजी सजीव आवंटन किया है, इस कथन की विवेचना कीजिए। या फिर महादेव वर्मा के रेखाचित्र गिल्लू का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। किसी भी नाम से आपसे एग्जाम पूछा सकता है और ये इस नाम से आने के चांसेस की ज़्यादा हैं। महादेव वर्मा के रेखाचित्र गिल्लू का सारांश अपने शब्दों में लिखिए, इस नाम से आ सकता है। तो इसका आंसर आपके सामने है, आप लोग स्क्रीन पर इसका आंसर देख सकते हैं। इस कहानी में क्या क्या हुआ है, कौन कौन इसका नायक है, किसने इस कहानी को लिखा है, इस कहानी में क्या क्या हुआ है, आप पढ़ लेंगे तो आप इसको आसानी से लिख सकते हैं। और एक और मोस्ट इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन हम आपको दिखा रहे हैं, ओम प्रकाश वाल्मीकि की आत्मकथा झूठन झूठन के पठित अंश में चित्रित समस्याओं का वर्णन कीजिए। या आपसे किसी नाम से पूछा सकता है, झूठन शीर्षक आत्मकथा का सारांश अपनी पाठ्य पुस्तक में संकलित अंश के आधार पर लिखिए। तो इस क्वेश्चन का आपको सारांश याद कर लेना, पढ़ लेना है। इस क्वेश्चन में क्या क्या हुआ है, झूठन जो एक चैप्टर का नाम है उसमें क्या क्या किया, क्या क्या हुआ है, आपको पूरा पढ़ लेना है। मैं आपको थोड़ा आंसर दिखा देता हूँ यहाँ पर, ये आप ये आप लोग यहाँ पर आंसर देख सकते हो। पूरा आंसर मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है।
बाकी आप लोग टेलीग्राम चैनल से इसकी pdf डाउनलोड करके पूरा आंसर देख सकते हो। दोस्तों अब बात करते हैं मल्टीपल टाइप चॉइस क्वेश्चंस की। तो यहाँ पर पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म कब हुआ था? तो आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर आ, 1850 ईस्वी में। और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्वर्ग में विचार सभा का अधिवेशन निबंध के लेखक कौन है? आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर सा, भारतेंदु हरिश्चंद्र। और यहाँ पर अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बड़े भाई साहब कहानी के लेखक हैं। आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बा, मुंशी प्रेमचंद। और यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बड़े भाई साहब किस विद्या की रचना है? तो ये कहानी विद्या की रचना है। और यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, लेखक ने घर का जोगी जोगड़ा किसे कहा है? तो आपका सही आंसर है डॉक्टर नामवर सिंह को। और यहाँ पर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, रिपोर्ताज मूलतः किस भाषा का शब्द है? तो ये फ्रेंच भाषा का शब्द है। तो इस तरीके से आपके पूरे पेपर की तैयारी हो जाती है। मैंने आप लोगों को important long question, short question और वेरी शॉर्ट क्वेश्चन और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आंसर आपको बता दिए हैं। आप लोग इस पूरे क्वेश्चन आंसर की pdf को हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में सबसे नीचे मिल जाएगा।